Hello and welcome, good morning to all of you. आज हम लोग प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन जो अध्याय दस है, कक्षा दस के साइंस का, उसके आज टॉपिक प्रकाश परावर्तन एवं इसके नियम को देखेंगे। पिछली कक्षाओं में हम लोगों ने देखा था प्रकाश एक परिचय, और आज हम उसके आगे परावर्तन और इसके नियम को देखेंगे। तो आइए सबसे पहले शुरू करते हैं प्रकाश का परावर्तन। प्रकाश का परावर्तन, इसकी परिभाषा क्या है? जब प्रकाश किरणें किसी अपारदर्शी पॉलिश युक्त पृष्ठ या माध्यम पर आपतित होता है या गिरता है तो वह किरणें पुनः उसी माध्यम में लौट जाती हैं। यही परिघटना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। या फिर कह सकते हैं हम लोग कि समान माध्यम में प्रकाश की किरणों को लौटने की परिघटना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। यानी पहला चीज प्रकाश की किरणें की आवश्यकता है। अब प्रकाश की किरणें कहाँ से आएंगी? प्रकाश का स्रोत होना चाहिए। तो एक स्रोत हुआ, वहां से प्रकाश किरणें निकल रही हैं और वो किसी अपारदर्शी पॉलिशयुक्त पृष्ठ, कैसा पृष्ठ होना चाहिए? अपारदर्शी, जिससे रे ऑफ लाइट, जिससे प्रकाश की किरणें आर पार न जा सके। उस अपारदर्शी पॉलिशयुक्त पृष्ठ पर आपतित होता है यानी गिरता है, तो वह किरणें पुनः उसी माध्यम में, यहाँ पे क्या है, दो माध्यम, एक माध्यम ये है और दूसरा माध्यम ये है। तो आ कहाँ से रहा है? इस माध्यम से आ रहा है। तो जिस माध्यम से प्रकाश की किरणें आती हैं उसी माध्यम में वह पुनः लौट जाती हैं। यही परिघटना जो होती है उसको प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। आई बात समझ में? उसके बाद जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक लेजर लाइट है और उससे क्या करते हैं, आप किसी कांच पे फोकस करते हैं, तो जो रे है, जो किरण है, जो उस लाइट से निकलती हुई किरण है, वह क्या करती है, किसी एक जगह से टकरा करके, उस कांच से टकरा करके वो किसी दूसरे जगह पे दिखाई पड़ता है। अगर बीच में उसका कांच है। लेजर लाइट में क्या होता है कि हमको उसका रास्ता, उसका पाथ जो है, पाथ जो है उस रे का पाथ हमको दिखाई नहीं पड़ता है, उस किरण का रास्ता जो है वो दिखाई नहीं पड़ता है। ठीक है, वो जहाँ पे गिरता है वह बिंदु हमें केवल दिखाई पड़ता है। तो जब हम लेजर लाइट को यहाँ से जलाएँगे तो वो क्या होगा, यहाँ पे दिखाई हो पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वह यहाँ पे कांच जो है रखा हुआ है, उस कांच से टकरा करके वो यहाँ पे उसका प्रतिबिंब बनेगा। आई बात समझ में? तो हमको इसमें क्या-क्या चाहिए, प्रकाश का परावर्तन के लिए क्या-क्या चाहिए? पहला चीज चाहिए हमको स्रोत। किसका स्रोत? प्रकाश का स्रोत। दूसरा चीज क्या चाहिए? अपारदर्शी सतह पृष्ठ, अपारदर्शी पृष्ठ। ये दो चीज की आवश्यकता है, ठीक है। उसके आगे हम लोग देखते हैं कि प्रकाश का परावर्तन का किरण आरेख क्या होगा। प्रकाश का परावर्तन का किरण आरेख। तो हम लोगों ने देखा कि एक प्रकाश, ये P क्या है, यहाँ पे एक सोर्स है, यानी ये स्रोत है, यहाँ से किरणें आ रही हैं और वो इस सतह यानी अपारदर्शी सतह पे टकराती हैं और पुनः उसी माध्यम में लौट जाती है, ठीक है। ए ये एक माध्यम है, पहला माध्यम ये है और इसके नीचे दूसरा माध्यम, यानी जिस पे गिर रहा है, जो अपारदर्शी जो पृष्ठ है वह दूसरा माध्यम हो गया। तो ये इस माध्यम में तो आ नहीं रहा है रे, इस माध्यम में किरण नहीं आ रहा है। इसका मतलब है कि वह सेम यानी समान माध्यम में ही वापस हो रहा है, समान माध्यम में ही वापस हो रहा है। तो यहाँ पे कैसे हम लोग रे इसका डायग्राम क्या, किरण आरेख क्या किए, पी ओ ये एक्स वाई क्या है, आपतित तल है, आपतन तल है जिस पे वो आपतित हो रहा है। पी ओ क्या है, ये किरण है जो कि आ रहा है। ओ क्यू पड़ने के बाद, परावर्तित होने के बाद का किरण है। ओ एन अभिलंब है, ठीक है। यहाँ पे आई जो दिखा रहा है, यहाँ पे दो कोनों, यहाँ कितने कोनों का निर्माण हो रहा है, एक कोण ये है, दूसरा कोण ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है, चार कोण, मुख्यतः चार कोण का निर्माण हो रहा है। ये दोनों कोण को मिला देंगे तो ये क्या हो जाएगा, नब्बे डिग्री। अब नब्बे डिग्री है, इसका मतलब क्या है, एन ओ जो है वो क्या है, अभिलंब है। एन ओ या फिर ओ एन जो है वो क्या है, अभिलंब है। क्यों? क्योंकि नब्बे डिग्री बना रहा है। आई बात समझ में? तो यहाँ पे किरण आरेख में क्या होगा कि ये एक किरण आ रही है पी ओ और ओ क्यू जो है वो परावर्तित हो रही है, ओ एन जो है वो अभिलंब है, आई जो है और आर, यह दो कोण है। इस आई को एंगल ऑफ इंसिडेंस, आपतित कोण, आपतन कोण, कुछ भी बोलेंगे। और ये आर परावर्तित कोण यानी परावर्तन कोण, ये ये सारे शब्दावली हैं। आइए हम लोग इसके परिभाषाएँ को देखेंगे। आपतन कोण क्या है, परावर्तन कोण क्या है, अभिलंब क्या है। सबसे पहले परावर्तक पृष्ठ, वही किरण आरेख यहाँ पे है, यहाँ पे एक्स है। परावर्तक पृष्ठ वह सतह जिससे प्रकाश परावर्तित होता है, परावर्तित पृष्ठ कहलाती है। चित्र एक्स वाई परावर्तित पृष्ठ, ये जो है वो क्या है, परावर्तित पृष्ठ, जिस पर से किरण आकर के और पुनः वापस हो जाती है, यानी जिस सतह पे प्रकाश की किरणें गिरती हैं उस सतह को हम लोग परावर्तक पृष्ठ कहते हैं। दूसरा क्या है, आपतन बिंदु। जिस बिंदु पे गिरती है, परावर्तक पृष्ठ के जिस बिंदु पे किरण गिरती है, किरण आपतित होती है, उस बिंदु को हम लोग आपतन बिंदु कहेंगे। तो यहाँ पे क्या है, आपतन बिंदु, आपतन बिंदु यहाँ पे ओ है। ओ क्या है, आपतन बिंदु है। ठीक है। उसके बाद अभिलंब, अभिलंब हम लोग देखे थे ओ एन, ओ एन क्या है, अभिलंब है। क्यों? क्योंकि यह सतह से 90 डिग्री का कोण बनाता है, यानी यह ओ एन क्या है, लंबवत है। किस पे, एक्स वाई के। तो एक्स वाई पे यह लंबवत है, इसलिए इसको अभी हम लोग अभिलंब बोलेंगे। तो चित्र में ओ एन जो है वो अभिलंब है। ठीक है। उसके आगे देखते हैं आपतित किरण। आपतित किरण, आपतित किरण यानी वह किरण जो कि स्रोत से निकल करके परावर्तित पृष्ठ पे गिरती है। तो वह किरण, वह प्रकाश की किरण जो परावर्तक पृष्ठ के आपतन बिंदु से टकराती है, उसको हम लोग आपतित किरण कहते हैं। तो यहाँ पे जो पीओ हो गया वो क्या है, आपतित किरण, यह आपतित किरण हो गया। परावर्तित किरण यानी जो कि परावर्तक पृष्ठ से टकराने के बाद जो रास्ता तय करती है, जिस रास्ते को अपनाती है, या वह किरण जो कि परावर्तक पृष्ठ पर टकराने के बाद पुनः उसी माध्यम में चली जाती है, पुनः उसी माध्यम में परावर्तित हो जाती है, उस किरण को हम लोग परावर्तित किरण कहते हैं। तो यहाँ पे ओ क्यू क्या है, परावर्तित किरण है। ठीक है।
नेक्स्ट, आपतन कोण। आपतन कोण क्या है? यहाँ पे आई देखिए, ये आई जो है वो आपतन कोण है। वह कोण जो आपतित किरण अभिलंब के साथ बनाती है। किसके साथ? अभिलंब के साथ। ध्यान में रखिए, यह आपतित किरण जो है पीओ, यह दो एक पृष्ठ के साथ भी बना रही है कोण। ये कोण क्या है? परावर्तक पृष्ठ के साथ बना रही है, और यह अभिलंब के साथ भी बना रही है। तो वह कोण जो आपतित किरण अभिलंब के साथ बनाती है उस कोण को आपतन कोण बोलते हैं। क्लियर है? हम इस एंगल को, इस कोण को, यानी आपतित किरण जो कि परावर्तक पृष्ठ के साथ बनाती है, उस कोण को हम लोग आपतन कोण नहीं बोलेंगे। ये इस कोण का नाम होता है ग्रेजिंग एंगल। क्या होता है? ग्रेजिंग एंगल, ग्रेजिंग कोण। ठीक है, इस एंगल को हम लोग बोलते हैं ग्रेजिंग एंगल। ठीक है, इस कोण को हम लोग ग्रेजिंग कोण बोलते हैं। लेकिन आपतन कोण किसको बोलेंगे? वह कोण, वह कोण जो कि आपतित किरण और अभिलंब के बीच में बनती है, उस कोण को हम लोग आपतन कोण बोलेंगे। तो यहाँ पे एंगल आई, एंगल आई जो है, एंगल आई बराबर क्या हो जाएगा? Angle P O N. Clear है? एंगल पी ओ एन। ठीक है, परावर्तन कोण, वह कोण जो परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच में बनती है, उस कोण को हम लोग परावर्तन कोण कहते हैं। और इसको हमेशा हम लोग आर से प्रदर्शित करते हैं। जिस तरह से आपतन कोण को आई से प्रदर्शित किया जाता है, उसी तरह से परावर्तन कोण को आर से प्रदर्शित किया जाता है। क्यों? क्योंकि आपतन कोण को इंग्लिश में बोलते हैं इंसिडेंस एंगल, इंसिडेंस एंगल, तो इंसिडेंस का आई ले लिया गया है। और परावर्तन कोण को बोलते हैं रिफ्लेक्टेड एंगल। परावर्तक कोण को क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्टेड एंगल। तो जब रिफ्लेक्टेड एंगल ले लिए हैं तो रिफ्लेक्टेड एंगल लिए हैं तो उसका आर ले लिया गया है। आई बात समझ में? ठीक है, तो आपतन कोण क्या है और परावर्तन कोण क्या है यह देख लिए हम लोग। उसके बाद देखेंगे आपतन तल और परावर्तक तल। आपतन तल किसको बोलेंगे? वह तल जिसमें अभिलंब एवं आपतित किरण रहती है उसे आपतन तल कहते हैं। ठीक है, वह तल, ये, ये वाला तल जो हो गया वो क्या है? आपतन तल। परावर्तक तल क्या होता है? वह तल जिसमें अभिलंब एवं परावर्तित किरण रहती है उसको परावर्तक तल कहलाता है। ठीक है, यानी ये हम लोग इसको यहाँ से बांट दिए, ये, ये इधर का तल जो हो गया वो आपतन तल हो गया और अभिलंब के इधर का जो तल हो गया वह परावर्तक तल हो गया। आई बात समझ में? उसके आगे हम लोग देखेंगे, आइए परावर्तन के नियम। अब इस परावर्तन के, प्रकाश के परावर्तन का नियम क्या है? तो इसके दो नियम होते हैं। पहला नियम क्या कहता है कि प्रकाश के परावर्तन में आपतन कोण और परावर्तन कोण का मान हमेशा समान होता है। क्या होता है? आपतन कोण, यह कोण जिस एंगल से, जिस कोण से आपतित किरण परावर्तक पृष्ठ पे गिरता है, उसी कोण से वह वापस चला जाता है। उसी कोण से परावर्तित किरण परावर्तक कोष्ठ पृष्ठ से वापस चली जाती है। यानी इसका मतलब है कि यहाँ पे एंगल आई बराबर एंगल are होगा। परावर्तन नियम क्या कहता है पहला? कि प्रकाश के परावर्तन में आपतन कोण यानी एंगल ऑफ आई बराबर एंगल ऑफ are, यानी आपतन कोण जो होता है वह परावर्तन कोण के मान हमेशा समान होता है। एंगल आई बराबर एंगल are. अगर आई, अगर आई का वैल्यू 45 डिग्री है तो आर का भी मान कितना होगा? 45 डिग्री। अगर आई का वैल्यू 30 डिग्री है तो आर का भी मान कितना होगा? 30 डिग्री। क्लियर है? यानी ये और ये इसका मान जो होता है वो बराबर होता है। ठीक है? अगर आई बराबर जीरो है, आई बराबर जीरो यानी कहने का मतलब क्या है कि अगर आई बराबर जीरो है तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ इसके और इसके बीच में कोण क्या है? जीरो है, कोई कोण नहीं है। इसका मतलब क्या है कि रे जो किरण है वो कहाँ से आ रही है? अभिलंब से आ रही है। यानी यहाँ पे अगर कोई रे ऑफ लाइट यहाँ से आ रही है, कोई सोर्स है इसके जस्ट ऊपर, और इसी से रे ऑफ लाइट आ रही है, तो यानी जब आई बराबर जीरो हो जाएगा तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? आर बराबर जीरो। तो अगर अभिलंब पे कोई भी किरण गिरती है, परावर्तक पृष्ठ से टकराती है, तो वो उसी किरण उसी डायरेक्शन में उसी रास्ते से वापस चली जाती है। ठीक है? दूसरा नियम इसका क्या कहता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण, अभिलंब और आपतन बिंदु सभी एक ही तल में होते हैं। क्या है? देखिए रहा है, एक आपतित किरण है, परावर्तित किरण है, अभिलंब है और आपतन बिंदु है। वो क्या है? एक ही तल पे है। ये जो तल है इसी बेस पे सब कुछ है, ये भी है, ये भी है और ये भी है। आई बात समझ में? तो इसके दो नियम है परावर्तन के, प्रकाश के परावर्तन का दो नियम है। पहला नियम क्या कहता है कि एंगल ऑफ आई बराबर एंगल ऑफ are, ठीक है, कोण आई बराबर कोण आर, यानी आपतित एंगल, आपतन कोण जो होता है वो परावर्तन कोण के बराबर होता है। ठीक है, और दूसरा नियम क्या कहता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब व और ये, इसको क्या बोलते हैं? आपतन बिंदु या फिर क्या बोलेंगे? परावर्तन बिंदु, दोनों एक ही चीज़ है। और वो सब क्या होते हैं? एक ही तल पे होते हैं। ठीक है, इसके बाद ये दोनों नियम हम लोग देख लिए। कुछ तथ्य को हम लोग देख लेते हैं। ये तथ्य हम हमने अभी पहले ही बता दिया कि जब एंगल आई बराबर एंगल are होगा, यानी कहने का मतलब है कि आपतित किरण और परावर्तित किरण एक ही किरण होगी, उसको उस समय उस फेनोमेनन को हम लोग लंबवत आपतन कहते हैं। क्या बोलते हैं? लंबवत आपतन कहते हैं। क्यों? क्योंकि जब अगर अभिलंब से ही अगर कोई भी रे यानी कोई भी किरण अगर परावर्तक पृष्ठ से टकराएगी तो वो पुनः उसी दिशा में ऊपर की ओर चली जाएगी, परि, प, क्या हो जाएगी? परावर्तित हो जाएगी। ठीक है, इसका मतलब है कि न तो एंगल आई है, और जब एंगल आई होगा नहीं तो एंगल are भी नहीं होगा, इसका मतलब दोनों का मान क्या होगा? जीरो होगा। आई बात समझ में? नेक्स्ट क्या है कि अब हम लोगों ने देखा कि परावर्तन का नियम जब भी देखें तो ये एक प्लेन जो पृष्ठ है वो कैसा है? प्लेन पृष्ठ है, सरल पृष्ठ है। लेकिन यह गोलीय या वक्र पृष्ठ, अगर इस तरह का भी पृष्ठ है या फिर इस तरह का भी पृष्ठ है, उस पर भी इसका नियम लागू होगा। यानी वहाँ पे भी जिस एंगल ऑफ इंसिडेंस से, जिस आपतित कोण से वह परावर्तक पृष्ठ से टकराएगी, उसी कोण से परावर्तित हो जाएगी। जिस कोण से वो आपतित होगी उसी कोण से वह परावर्तित हो जाएगी, चाहे वह पृष्ठ जो है वो कैसा भी क्यों ना हो। अगर ऐसा भी है, ऐसा वक्र भी है, तब भी यहाँ पे जिस एंगल से टकराएगी उसी एंगल से वो वापस जाएगी। इसलिए परावर्तित पृष्ठ कैसा हो उस पर यह निर्भर नहीं करता है कि वह वक्र हो या सरल हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। फर्क, केवल फर्क क्या पड़ता है कि जो पृष्ठ होना चाहिए वह केवल अपारदर्शी होना चाहिए, वह पारदर्शी नहीं होना चाहिए। क्लियर है? आइए हम लोग एक प्रश्न को हल करते हैं। बहुत आसान प्रश्न है। एक इंसिडेंट रे है, यानी क्या है? आपतित किरण है, यह परावर्तित किरण है। आपतित किरण किस एंगल से हो रही है? तो 45 डिग्री से। तो बताइए परावर्तित कोण, परावर्तन कोण क्या होगा? आप लोग बता सकते हैं, आसानी से बता सकते हैं। जब ये 45 डिग्री है तो बताइए इस कोण का मान क्या होगा?
नब्बे माइनस पैंतालीस होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का मान कितना है? नब्बे डिग्री। अभिलंब के साथ नब्बे डिग्री है, लंबवत है ये। तो जब ये से ये पैंतालीस हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा? नब्बे माइनस पैंतालीस। ठीक है? और जितना जो जिस कोण का ये होगा वही कोण का मान इसका भी होगा। ठीक है? तो हम लोगों ने इसको देखा। अगले क्लास में अगले टॉपिक के साथ पुनः उपस्थित होंगे। धन्यवाद।